नमस्कार, मैं माथुर, आप देख रहे हैं CITY NEWS BAREILLY और हम दिखा रहे हैं आपको इस वक्त की सबसे बड़ी खबर। हो जाइए सावधान, अगर आप किसी रेस्टोरेंट में खाना खा रहे हैं और आपकी खाने की प्लेट में खाने के साथ साथ पेच निकल आए तो आप क्या समझेंगे? कहीं ना कहीं लापरवाही हुई है आपके खाना बनाने में, या फिर जो रेस्टोरेंट प्रबंधक है वो किस तरीके से आपके स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ करने पर आमादा है, ये सोचना होगा। इसीलिए जब भी आप कहीं बाहर खाना खाएं तो बेहद सोच समझ कर खाएं। ताजा ही मामला Bareilly के नगर निगम का अक्षय विहार पार्क का है, जो कि शुरुआत से ही विवादों का केंद्र रहा है। आपको बता दें कि ये पार्क जब शुरू किया गया था तो सबसे पहले इसमें जो तालाब बना हुआ है उसमें एक बच्चे के डूबने के बाद इसको बंद कर दिया गया और ये काफी लंबे समय से बंद नजर आ रहा था। लेकिन उसके बाद जब इसको दोबारा शुरू किया गया तो अब इसमें बने रेस्टोरेंट में कुछ भाजपा के कार्यकर्ता पहुंचे और जब वो खाना खा ही रहे थे तभी उनकी प्लेट में एक मिस्सी रोटी में पेच निकल आता है और जब इसकी शिकायत वो इस रेस्टोरेंट के संचालक से करते हैं तो वे दोनों आपस में ही भिड़ंत पर आमादा हो जाते हैं। इसके बाद कुछ लोगों के द्वारा वहां पर सूचना संबंधित अधिकारियों को दे दी जाती है, जिसके बाद मौके पर पहुंचकर अधिकारियों ने अब इस पर कार्रवाई करना शुरू कर दी है। इसी के साथ ही इस बारे में अधिक जानकारी देने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं शुभांग सक्सेना, जिनके साथ ये पूरा घटनाक्रम हुआ था। इस बारे में अधिक जानकारी देते हुए हमारे रिपोर्टर ने हालात जाने कि किस तरीके से ये पूरा घटनाक्रम हुआ था शुभांग सक्सेना के साथ। आइए ले चलते हैं इस रिपोर्ट में।
CITY NEWS में आपका स्वागत है। मैं रविंदर सिंह। इस वक्त हम कदेसिया फाटक पे हैं। आइए हम बात करेंगे, जो कि हम भैया के घर पे हैं। आइए हम बात करेंगे एक ऐसे होटल के विषय में जो लोगों को पेच खिला रहा है, यानी कि खाना नहीं पेच खिला रहा है। कि जी भैया, क्या नाम है आपका?
जी, मेरा नाम शुभांक सक्सेना है।
जी भैया, क्या हुआ आज होटल में?
भाई साहब, मेरे, मैं भाजपा आईटी विभाग में हूँ, महानगर संयोजक। मेरे आज ब्रज क्षेत्र के सह संयोजक और आईटी के और सोशल मीडिया के आए हुए थे, जिन्हें हम पार्टी कार्यालय पे मीटिंग के बाद हम उन्हें वहाँ पे खाना खिलाने ले गए थे। खाना खिलाने के दौरान जब हमने वहाँ पे ऑर्डर किया, उन्होंने पहले पेमेंट जमा कराया और उसके बाद उन्होंने जो हमें खाना परोसा था उसमें मिस्सी रोटी में, मिस्सी रोटी में उसमें पेच निकला था, लगभग आधी इंची का पेच था। जब हमने वहाँ पे कंप्लेंट की कम-, वेटर से, वेटर ने मुझसे बोला, वेटर से मैंने बोला था कि आप अपने मैनेजर को बुलाइए। मैनेजर ने की जगह उन्होंने एक शेफ़ को बुला के खड़ा किया। शेफ़ मुझसे बदतमीजी करने लगा, बोला ये आपने अपनी तरफ से डाल दिया होगा। वो इस बात को मानने को एग्री ही नहीं था कि ये पेच उसके अंदर निकला है। मैंने उससे कहा, मैं भाई ये जितनी आपकी चूड़ियाँ हैं ये सब अंदर सिका हुआ है, आप देखो उसे गौर से। तब उसने देखा, वो बोला ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये नॉर्मल है, आ गया होगा धोखे में।
तो सर, इसमें आपने अधिकारियों को शिकायत की?
जी, मैंने डीओ साहब को मैंने बोला था, उन्होंने फूड इंस्पेक्टर भेजे थे वहाँ पे। फूड इंस्पेक्टर पहुँचने के बाद मैंने उन्हें, जैसा कि मैंने वीडियो बनाई हुआ था पहले से, मैंने उन्हें वो दिखाया, वो भी मान रहे थे कि हाँ ऐसा है।
तो सर, जैसे कि वहाँ सीसीटीवी कैमरे भी लगे थे, उन लोगों ने कहा कि आपने पेज डाला, अधिकारियों ने सीसीटीवी कैमरा खोला।
अधिकारियों ने सीसीटीवी कैमरा खोलने के लिए वहाँ के मैनेजर को बोला था, लेकिन मैनेजर ने मना कर दिया, बोले इसका हमारे पास पासवर्ड नहीं है, जो हमारे मालिक हैं वो जब आएंगे तभी आपको मिल सकता है। और उन्होंने, अधिकारी ने एप्लीकेशन में भी ये बात उजागर की है कि हाँ, उन्होंने हमें कैमरे के फुटेज नहीं दिखाए हैं।
और जैसे ही पेच निकला उसमें रोटी में, उसके बाद उन लोगों ने दूसरी रोटी दी आपको?
नहीं भाई साहब, ऐसा कुछ भी नहीं दिया था।
एक्सचेंज जब वो
नहीं, ना पैसे हमारे वापस किए थे ना वो, और अपनी गलती मानने को भी तैयार नहीं थे।
और दूसरी बात सर, उन्होंने जो बिल पे किया है तो उसमें उन्होंने पूरा अमाउंट लिया?
हाँ जी, आपके पास, मेरे पास उसका प्रूफ भी है, मैं आपको दिखा देता हूँ। मेरे से पूरा अमाउंट लिया, मुझे कोई भी उसमें रियायत नहीं दी गई है, ये आप देख सकते हैं।
आप देख रहे हैं कि बिल भी पूरा जा चुका है और जो रोटी है वो भी नहीं चेंज की। सर, इस विषय में आप क्या कहना चाहते हैं अधिकारियों को? और
मैं अधिकारियों से सिर्फ यही कहूँगा कि वो निष्पक्ष किसी भी राजनीतिक पार्टी के या नेता के दबाव में ना आए हुए वो अपनी जांच करें, क्योंकि मैंने इसकी कंप्लेंट ऊपर लखनऊ तक की हुई है और अगर इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं होता है मैं फिर और ऊपर तक भी मैं कंप्लेंट करूँगा। दूसरी चीज़, मैं Bareilly के सभी जनता से कहना चाहूँगा, इस रेस्टोरेंट का पूर्णतया बहिष्कार करें। जब वो आपसे भरपूर दस रुपए की चीज़ वो आपको पचास रुपए में दे रहा है, उसके बाद भी आपको अगर अच्छी क्वालिटी नहीं दे सकता और सही फ़र्क नहीं दे रहा है, तो मैं पूरी जनता से कहूँगा इस रेस्टोरेंट में जाना बंद करें।
सर, यदि अधिकारी वहाँ पे पहुँचे, वहाँ का कैसा माहौल था?
सर, जिस समय हम लोग पहुँचे थे उस समय कोई भी कोविड गाइडलाइन पालन नहीं हो रहा था, ना कोई मास्क लगाया हुआ था, ना सैनिटाइज़र, कुछ भी नहीं। लेकिन जिस समय अधिकारी पहुँचे थे, अधिकारी ने वहाँ पहुँच के मुझे फ़ोन किया था, क्योंकि मेरी कंप्लेंट के करीब एक घंटे बाद अधिकारी पहुँचे हुए थे। मैं वहाँ से निकल गया था, अधिकारी ने मुझे फ़ोन किया तो जब मैं पहुँचा था तो वहाँ सारे रूल फॉलो हो रहे थे, सैनिटाइज़र भी था, सब मास्क लगा के घूम रहे थे, ग्लव्स पहन के। उससे पहले तक कोई रूल भी फॉलो नहीं हो रहा था।
तो यदि अधिकारी लोग रसोई में गए, वहाँ का कैसा क्या था?
अधिकारी जो मेरे सामने वार्ता कर रहे थे वो बोल रहे थे इसमें कि आपका कोई भी नियम के अकॉर्डिंग आपकी चीज़ नहीं है, क्योंकि उसमें मसाले भी सब पन्नियों में खुले हुए पाए गए हैं वहाँ पे, और आटा वगैरह जो इनका होता है वो भी कट्टे रखे हुए थे, स्टील का बर्तन नहीं था। ये अधिकारी मेरे सामने ही उन्हें समझा रहे थे कि ये सब आप कर लीजिए।
अब Bareilly की जनता को क्या कहना चाहते हैं?
मैं Bareilly की जनता को यही कहना चाहता हूँ, ऐसे कोई हर इस तरीके के हर रेस्टोरेंट का आप बहिष्कार करो। जब वो आपकी की जेब से पैसा भी ले रहे हैं और आपको सर्विस नहीं दे पा रहे, अच्छा खाना नहीं दे पा रहे, तो ऐसा किसी भी रेस्टोरेंट पे आप जाना बिल्कुल बंद कर दें।
आप देख रहे हैं कि एक रेस्टोरेंट में लोगों को पेच खिलाए जा रहे हैं और जो कि लोग हमारी ये अनुरोध है कि आप क्या करें, यदि रेस्टोरेंट में जाते बड़े ध्यान से खाना खाएं। जे यदि जे पेच किसी बच्चे के पेट में चला जाता तो बहुत बड़ी घटना Bareilly में घट सकती थी। यदि जे पेच किसी और कोई ना देखता और ऐसे ही खा लेता, जुआन के साथ भी, बुजुर्ग के साथ भी, किसी के भी साथ ये बहुत बड़ी घटना घट सकती थी। जो कि आपने देखा है कि Bareilly में एक होटल में लोगों को पेच खिलाए जा रहे हैं और दूसरी बात, इतना अमाउंट लेते हुए भी फिर भी सफाई नहीं है। यदि आप किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं तो बड़े ध्यान से खाना खाएं और बड़े ध्यान से सफाई रखें। मैं रविंदर सिंह, CITY NEWS BAREILLY।